नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से और सभी को धनतेरस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ और बधाई। दोस्तों, जो धनतेरस का त्यौहार है बहुत ही अच्छी खुशखबरी लेकर के आया है और वह खुशखबरी क्या है इसके लिए मैं आप लोगों को अलग से वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि जो संयुक्त काउंसलिंग होने जा रही है ट्राइबल डिपार्टमेंट की और डीपीआई की वर्ग तीन की, उसमें किस प्रकार के अभ्यर्थियों को प्राथमिकता दी जाएगी, RTE का जो नियम है वो क्या कहता है और किस प्रकार की व्यवस्था रहने वाली है, किस प्रकार से मेरिट क्रम बनेगा या फिर डायरेक्ट नियुक्ति होगी, इन सब के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, एक न्यूज़पेपर की कटिंग के माध्यम से इसका विश्लेषण करने का प्रयास करते हैं, इस पर बातचीत करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देखें कि अनुकंपा वालों को मिलेगी पहली प्राथमिकता। आइए जानते हैं क्या है, किस प्रकार से मिलेगी। तो प्राथमिक शिक्षक के लिए ऑनलाइन भर्ती की प्रक्रिया 17 नवंबर से शुरू की जा रही है, जैसा कि पहले ही मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बता चुका हूं। लेकिन इसमें जो पहली प्राथमिकता है वह लोक शिक्षण के जो अधिकारी हैं उनके मुताबिक अनुकंपा नियुक्तियों वालों को दी जाएगी और इसमें मेरिट लिस्ट के लिए अभ्यर्थियों को इंतजार नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही प्रक्रिया शुरू हो जाती है 17 तारीख से तुरंत नियुक्ति की प्रोसेस चालू कर दी जाएगी। आगे अधिकारियों का कहना है कि शिक्षा का अधिकार कानून लागू होने के बाद d.Ed b.Ed के साथ ही पात्रता परीक्षा पास करना अनिवार्य हो गया है और यही नियम जो अनुकंपा नियुक्ति के अभ्यर्थी हैं उन पर भी लागू होगा। तो RTE एक्ट 2020 में लागू हुआ था। इसके बाद में प्राइमरी शिक्षकों की जो भर्ती परीक्षा होनी थी वह नहीं हुई और इसके कारण 2000 से अधिक मामले लंबित हैं। इनकी नियुक्ति की सारी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और 17 नवंबर तक आदेश जारी कर दिए जाएंगे। तो दोस्तों, गौरतलब है कि जो शिक्षा विभाग है उसमें सात हज़ार चार सौ उनतीस एवं जनजातीय कार्य विभाग के ग्यारह हज़ार अंठानवे पदों पर संयुक्त काउंसलिंग के माध्यम से नियुक्ति की प्रक्रिया को प्रारंभ कर दिया जाएगा और बहुत जल्द ही ज्वाइनिंग की प्रोसेस हो जाएगी। चलिए, RTE एक्ट क्या कहता है? तो अधिकारियों ने बताया कि प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती में ये बदलाव शिक्षा का अधिकार अधिनियम RTE के तहत किया गया है। इसका मतलब यह है दोस्तों कि आरटीआई के तहत स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों के पास b.Ed या d.Ed की डिग्री होना अनिवार्य है और साथ ही पात्रता परीक्षा में क्वालिफाई होना भी जरूरी है। और इस प्रकार की जो व्यवस्था है वह 2011 में लागू हुई थी। चलिए इसके बारे में थोड़ी सी हम देख लेते हैं क्या है न्यूज़ में। तो उल्लेखनीय है कि 2010 में RTE लागू होते ही शिक्षक पद पर अनुकंपा नियुक्ति के लिए पात्रता परीक्षा अनिवार्य कर दी गई थी, लेकिन 2012 के प्राथमिक शिक्षक के लिए पात्रता परीक्षा ही नहीं हुई थी। ऐसे में प्रदेश भर में 2200 से ज़्यादा मामले अटक गए थे। तो दोस्तों, सबसे पहले प्राथमिक शिक्षकों के रूप में जिनकी नियुक्ति होगी वो अनुकंपा वाले अभ्यर्थी लिए जाएंगे।
तत्पश्चात मेरिट के अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाएगी, जिस प्रकार से अधिकारियों के द्वारा जो जानकारी दी गई है। तो दोस्तों 17 नवंबर से बहुत स्पीड के साथ में वर्ग तीन यानी कि प्राथमिक शिक्षकों की भर्ती होगी, नियुक्ति की प्रोसेस चालू होगी। और आगे के वीडियो में दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊंगा कि उच्च माध्यमिक शिक्षक ट्राइबल की लिस्ट आ चुकी है और किस प्रकार से मेरिट लिस्ट जारी की गई है और जिलेवार अभ्यर्थियों की नियुक्ति कर दी है सभी सब्जेक्ट के वाइज। तो दोस्तों इंतजार करें, मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में। धन्यवाद, जय हिंद।